चुनावी साल के आखिरी बजट के लिए वित्त विभाग ने अभी से तैयारियां भी शुरू कर दी हैं और इस बजट के पूरी तरह चुनावी रंग में रंगा नजर आने के भी आसार हैं। वह इस बार बड़े वोट बैंक यूथ पर फोकस करते हुए बड़ी घोषणाएं होने की भी संभावना है, जो सरकार का विजन पेश करेंगे। देखिए ये खास रिपोर्ट।
सीएम गहलोत के युवाओं पर केंद्रित बजट होने की घोषणा के बाद संबंधित विभाग सक्रिय हो गए हैं। सीएम गहलोत के मार्गदर्शन और सीएस उषा शर्मा के निर्देश के बाद काबिल PSF अखिल अरोड़ा ने बजट को लेकर तैयारियां तेज कर दी हैं। इसके तहत विधायकों और जनप्रतिनिधियों से उनके क्षेत्र से जुड़े काम मांगे गए। विभाग आम लोगों के हित वाली संभावित घोषणाओं की सूची बना रही है। दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस के संशोधित अनुमानों और दो हज़ार बाईस तेईस के आय व्यय अनुमानों की सूचनाएं लेने का काम शुरू है। लक्ष्यों और संशोधित लक्ष्यों को समय पर पूरा करने के निर्देश हैं, जिससे अलग बजट के लिए उसी हिसाब से लक्ष्य तय किए जा सके। ऐसी घोषणा या योजना का काम शुरू नहीं हुआ, उनके संशोधित अनुमान का विवरण मांगा जा रहा है। दो हज़ार बाईस तेईस में जरूरी राशि का ब्यौरा मांगा गया है। बी एफ सी बैठकों का दौर शुरू हो रहा है। विभागवार संचालित योजनाओं का पूरा विवरण, संसाधन का स्रोत, फंडिंग पैटर्न लिया जा रहा है। अब तक मिली राशि, वित्तीय संस्था या भारत सरकार से बकाया राशि का ब्यौरा लिया जा रहा है। चालू वित्तीय वर्ष और अगले वर्ष में संभावित प्राप्तियों का विवरण मांगा गया है। मौजूदा योजनाओं या कार्यक्रमों के प्रतिबद्ध दायित्वों की पूर्ति के लिए संशोधित अनुमान मांगे गए हैं। cs usha sharma के स्तर पर मॉनिटरिंग की जा रही है। ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि पिछले बजट की घोषणाओं को जल्द पूरा किया जाए। उसके लिए बजट और अन्य किसी भी अड़चन को तुरंत दूर किया जाए। शुरू हो चुके कामों को समय पर कैसे पूरा किया जाए, इसके लिए मैकेनिज्म बनाकर काम पूरा करने के निर्देश दिए हैं। जिनमें केंद्र से या अन्य तरह से राशि मिली है, उसमें राज्य का हिस्सा देकर प्राथमिकता से काम पूरा करने के निर्देश दिए हैं। योजनाओं पर बेहतर अमल के लिए सीएस ने लक्ष्यवार प्राथमिकताएं तय करके अमल करने को कहा है। पिछली योजनाओं को तय समय पर पूरा कैसे किया जाए, इसका ध्यान रखा जाएगा। फिजिबल योजनाओं, कामों और प्रस्तावों को ही हाथ में लेने की घोषणा हो सकती है। वोटर्स पर असर डालने के लिए पूरी हो सकने वाली छोटी और किफायती योजनाओं पर जोर रहेगा। ऐसी योजनाएं जिनमें केंद्र या अन्य तरह से आर्थिक सहायता मिल सकती है, उन्हें हाथ में लेने पर जोर रह सकता है। नया कर लागू करने की संभावना बेहद कम है। हालांकि पूर्व के करों में बढ़ोतरी संभव है। अलग अलग श्रेणियों में शराब, तंबाकू और उससे जुड़े अन्य पदार्थों की दरों को बढ़ाया जा सकता है। भूमि के अलग अलग श्रेणियों में वर्गीकरण हुआ था, इन श्रेणियों में बढ़ोतरी संभव है। साथ ही नई श्रेणियां भी बनाई जा सकती हैं। अलग अलग व्यापार के लिए स्टाम्प ड्यूटी में राहत देना संभव है। कई उद्योगों को एमनेस्टी स्कीम के दायरे में लाकर उन्हें उद्योग लगाने के लिए प्रोत्साहन देना संभव है।
निवेश बढ़ने से सरकार का राजस्व बढ़ेगा और रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। कृषि और उससे जुड़े विभागों की घोषणाओं को इकट्ठा करके उसके लिए अलग से बजट होगा। निचले स्तर पर कृषि से जुड़े जितने भी विभाग हैं, उन सभी को ड्राफ्ट तैयार रखने के निर्देश दिए हैं। पिछली घोषणाएं क्या पूरी हुई, कितनी अधूरी हैं, इनका ब्यौरा देने के निर्देश दिए गए हैं। अधूरी घोषणाओं को पूरी करने का रोड मैप देने के भी निर्देश दिए गए हैं। कोरोना के बाद से अर्थव्यवस्था उभर रही है, ऐसे में इस बार के बजट का आकार भी बढ़ेगा। पिछली बार बजट का आकार करीब पचास प्रतिशत बढ़ा था और ये बढ़कर तीन लाख छियालीस हजार एक सौ बयासी करोड़ हो गया था, जिसमें मार्गोपाय एडवांस की राशि हटाने पर ये आंकड़ा दो लाख चौरानवे हजार करोड़ का था।
पिछली बार के बजट में बम्पर घोषणाएं की गई थी और इन अधूरी घोषणाओं को पूरा करने के लिए एक साल के समय की दरकार मानी जा रही है। तो वहीं इस बजट में ताज़ा सियासी हलचल का असर भी देखने को मिल सकता है। इन सब के बीच ओवरड्राफ्ट की स्थिति से बचने के लिए तगड़ी जोर आजमाइश भी करनी पड़ सकती है। कैमरा पर्सन गिरीश के साथ Rituraj Sharma, first India news, Jaipur.